जो देखिए, हम जो बात कह रहे हैं, देखिए देश में, हम प्रदेश की बात करें, देश को छोड़ दें अगर, तो यह देश पहले कृषि प्रधान देश था, अब जाति प्रधान देश है। जातियों को धोखा सत्ता में बैठे हुए लोग जो सत्ता चलाए लोगों ने दिया ना। हम कह रहे हैं कि हम ये मानते हैं कि जो आरोप लगता है कि भाजपा और कांग्रेस दोनों ने धोखा दिया पिछड़े दलित को, तो फिर सपा बसपा ने क्या किया? सवाल तो ये भी खड़ा होता है ना, आपने क्या किया? आज़ादी के बाद मुसलमान नौकरियों में अड़तीस परसेंट था, चलो कांग्रेस ने धोखा दिया, bjp को आप लोग बताते हो कि दुश्मन है, लेकिन आप दोनों लोग बताओ सपा बसपा के लोगों कि 18 परसेंट वोट देता है मुसलमान सरकार बनाने में, एक बार तो सीएम भी नहीं बनाए, डिप्टी सीएम भी नहीं बनाए, सीएम डिप्टी सीएम तो छोड़ दो, जब पुलिस की भर्ती होती है तब वो तो जुल्हा दुनिया अंसारी शेख सैयद पठान साईं दर्जी फकीर इनको तब वो नहीं पूछते हो, और वोट आता है तो एकदम खबरदार bjp खा जाएगी, एकदम डटे रहो मेरे साथ, यही ललकारते हो।
तो धोखेबाज कौन है? क्या आप Akhilesh yadav की तरफ इशारा कर रहे हैं?
अब दो नहीं, हम न
क्या आपको धोखा मिला है उनके तरफ से?
भाई हमको तो सौ परसेंट धोखा मिला। सीट बंटवारे में जो उन्होंने हमारे साथ धोखा किया है, गठबंधन होता है तो सीटें जो तय होती हैं तो वो जो पार्टी अपनी अपनी पार्टी का प्रत्याशी तय करते हैं। अब उन्होंने हमको तेरह प्रत्याशी दे दिया और धमकी ऊपर से दे रहे हैं। आप ही लोगों के चैनल पे देख रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा ना बोला नहीं तो अकेले रह जाएंगे। तो उनको ये भी नहीं पता है कि हनुमान जी लंका अकेला गए थे, <laughs> अब पूरी लंका जला के चले आए। ये भूल गए।
वैसे भी आप अपने आप को हनुमान जी का वंशज तो कहते ही हैं।
हम तो हनुमान जी के वंशज है हैं, हम इसीलिए ना बोलते हैं कि वो ताकत नहीं होती तो Akhilesh जी समझौता करते, ताकत नहीं होती तो दो हज़ार सत्रह में हम bjp के साथ समझौते में जाते। आज भी हम, हमारे पास एक जनाधार है जिसकी वजह से हम समझौते में हैं ना। हर आदमी ये चाहता है कि आ, भारतीय समाज पार्टी हमारे साथ रहे, ये तो ताकत है ना, इसको तो कोई इग्नोर नहीं ना कर सकता है। आज देश की राजनीति में आ, भारतीय समाज पार्टी दिख रही है ना। तो जो समाज धोखे की बात सत्ता में जो लोग रहे अब तक, आप उठा के देखिए, नाई गोंड पाल प्रजापति कुम्हार बिंद केवट मल्ला Rajbhar चौहान आरक अर्कवंशी बंजारा बहेलिया खंगार जुल्हा दुनिया अंसारी साईं दर्जी फकीर शेख सैयद पठान, क्या दिया है लोगों ने?